हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk Channel में स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की ट्रिक कि किस प्रकार वह S P D F orbital में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार से अरेंज्ड होते हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने K shell, L shell, M shell और एन शेल में इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं उसकी बात की थी। और इस वीडियो में हम अलग-अलग ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार से आते हैं उसे ट्रिक के साथ समझेंगे और आप बड़े से बड़े नंबर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी बहुत ईजिली लिख पाएंगे। सबसे पहले बेसिक रूल्स क्या होते हैं इन ऑर्बिटल के। जो एस ऑर्बिटल होता है उसमें मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं और पी ऑर्बिटल में मैक्सिमम सिक्स इलेक्ट्रॉन आते हैं। इस तरह से डी में मैक्सिमम टेन इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं और एफ ऑर्बिटल में मैक्सिमम फोर्टीन इलेक्ट्रॉन आते हैं। एस के पास केवल एक ही, एस ऑर्बिटल के पास केवल एक ही ऑर्बिटल होता है और पी ऑर्बिटल के पास थ्री सब ऑर्बिटल होते हैं और डी के पास फाइव सब ऑर्बिटल होते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। इसी तरह से एफ के पास सेवन और हर एक सब ऑर्बिटल में टू इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। इन इलेक्ट्रॉन को एरो के साथ प्रदर्शित किया जाता है और सबसे पहले जो रूल होता है इलेक्ट्रॉन अपवर्ड एरो के साथ शो किया जाता है, पहला इलेक्ट्रॉन आता है और जो दूसरा इलेक्ट्रॉन होगा वह डाउनवर्ड एरो के साथ शो करेंगे। जैसे पी ऑर्बिटल है, इसमें सबसे पहले मान लो जो इलेक्ट्रॉन मूव फिल करने हैं वह अपवर्ड एरो के साथ फिल किए जाएंगे और उसके बाद अगर कुछ इलेक्ट्रॉन बचते हैं तो वो डाउनवर्ड एरो के साथ फिल करते हैं। इस तरह से इसमें भी सबसे पहले अपवर्ड एरो के साथ फिल होंगे और उसके बाद डाउनवर्ड, डाउनवर्ड एरो के साथ फिल करते हैं। इसी तरह से एफ ऑर्बिटल में पहले अपवर्ड फिर डाउनवर्ड एरो के साथ इलेक्ट्रॉन को दर्शाया जाता है। स्कूल में हमें कुछ इस प्रकार का रूल्स करवाया जाता है जो कि कुछ इस तरह से ऑर्बिटल को लिखकर फिर डाउनवर्ड एरो को ड्रॉ करने के लिए कहा जाता है और एरो के अकॉर्डिंग फिर लिखा जाता है। तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और कन्फ्यूज़न होती है। आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसमें आप बहुत ईजिली बिना कन्फ्यूजन के एक ही बार में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख पाएंगे। बहुत सिंपल ट्रिक है ये। ट्रिक हमारी क्या है, एस पी डी एफ। ये हमारे पास फोर ऑर्बिटल है। एस को वन का नेम दे लिया, पी को टू का, डी को थ्री का और एफ को हमने फोर का नेम दे लिया। आपने करना क्या है, सिंपली आपने सबसे, सबसे पहले आपने एस को टू टाइम लिखना है, फिर आपने पी और एस को टू टाइम लिखेंगे यानी कि राइट टू लेफ्ट, फिर डी से लेकर आप एस तक लिखेंगे और उसके बाद एफ से लेकर आप एस तक ऑर्बिटल के नेम लिखने हैं टू टू टाइम। जैसे स्टार्ट करते हैं हम एस को टू टाइम में यहाँ पे लिख लेता हूँ, एस, और फिर मैंने यहाँ पे लिख लिया एस। उसके बाद हमने क्या लिखना है, एक एरो कंप्लीट हो गया। अब राइट टू लेफ्ट यानी कि पी एस बन रहा है, P S, P S, P S two time लिखेंगे आप। तो यहाँ पे लिख लेते हैं पी एस और पी एस, टू टाइम लिख लिया हमने, P S P S P S P S. अब यहाँ से कैसे लिखना है, थर्ड एरो क्या हमें बता रहा है, D P S, D P S को टू टाइम, इस यहाँ पर लिखा डी, यहाँ पे लिखा पी, उसके बाद लिखा एस, और नेक्स्ट सेम रिपीट करेंगे डी पी और एस। अब हमारे पास क्या बचते हैं, पूरा एरो यानी कि एफ से लेकर एस तक उल्टा लिखना हमने, एफ डी पी एस, कितनी बार लिखना, two time, F D P S और एफ डी पी एस। तो यहाँ पर लिख देते हैं जल्दी से एफ डी पी एस, और यहाँ पर भी दोबारा से एफ डी और पी एस, इतना हो गया आपका। अब इनके आगे नंबर्स लिखने हैं। नंबर के लिए बहुत सिंपल ट्रिक है, एस वन से स्टार्ट हो रहा है, एस का नंबर वन है तो एस को आप वन से लेकर काउंटिंग इसकी स्टार्ट करें। जैसे यहाँ पर हम लिखेंगे वन, इसको टू, इस एस को थ्री, इस एस को फोर, आगे ये वाला एस आ गया, इसका नंबर देंगे फाइव, फाइव के बाद इसका नंबर सिक्स, इसको सेवन और इसको एट। अब टर्न आ गई पी की। पी का नंबर कौन सा होता है, टू, सेकंड ऑर्बिटल है, तो इसको टू से इसकी नंबरिंग स्टार्ट करेंगे, तो इसको नंबरिंग दे देते हैं टू, इसके बाद ये वाला पी है थ्री, इस पी को फोर और इसको फाइव, आगे पी ये रहा सिक्स और यहाँ पर सेवन, तो पी की होगी। अब टर्न है डी की। डी का नंबर कौन सा है, थ्री है, क्योंकि ये फर्स्ट सेकंड थर्ड ऑर्बिटल है, तो इसकी नंबरिंग भी थ्री से स्टार्ट करेंगे। डी कहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर डी है ये हमारे पास, तो थ्री, उसके बाद डी कौन सा है, ये वाला फोर, उसके बाद ये फाइव, उसके बाद ये सिक्स। अब एफ की टर्न है, एफ का नंबर कौन सा है, फोर है, एफ यहाँ पर देखें और फोर से आगे की तरफ नंबरिंग इसके लिख दें, ये एफ हमें मिला फोर, और उसके बाद ये आ गया फाइव। तो ये इसका पैटर्न बन गया। बड़े से बड़े नंबर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी आप इजीली लिख सकते हैं। अब कुछ उदाहरण हम करते हैं। सोल्ड मान लीजिए सोडियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है तो आप कैसे लिखेंगे? हमारे पास one S, two S, two P, one S लिख लिया हमने, टू एस लिख लिया, टू पी लिख लिया, सीरियल वाइज लिख लिया। अब साथ साथ इसके इलेक्ट्रॉन काउंट करें। एस में मैक्सिमम कितने आते हैं? दो इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे लिख लिया हमने दो, और आगे टू एस है यानी इसमें भी एस सी है तो टू। पी में अधिकतम कितने आते हैं? छः, सिक्स, दो और दो हो गए चार, चार और छः हो गए दस। हमने कितने पूरे करने हैं? ग्यारह पूरे करने हैं। अभी एक और चाहिए तो one S, two S, two P के बाद क्या आ रहा है? थ्री एस, तो थ्री एस लिखेंगे। थ्री एक्स में अधिकतम आती है दो, लेकिन हमने, हमें सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन और फिल करना है तो यहाँ पर हम वन डालेंगे। दो और दो चार, चार और छः दस, दस और एक हो गया ग्यारह। ऐसे हम बात करते हैं, मान लीजिए हम सल्फर का करना है। सल्फर का एटॉमिक नंबर क्या होता है? सोलह होता है। तो इसमें हम क्या लिखेंगे? जैसे कुछ उतार लेते हैं यहाँ पर, one S, two S, two P, three S. अब यहाँ पर फिल करके देख लेते हैं, सोलह पूरा करना हमने, तो यहाँ पर एस में दो आते हैं, इस एस में भी दो आ जाएंगे चार, क्योंकि सोलह पूरा करना है। यहाँ पे छः, दो और दो चार, चार और छः दस हो गए, यहाँ पर दो और डाल दिया बारह हो गए। अभी हमने चार कम पड़ रहे हैं तो हमने थ्री एस तक लिख चुका, थ्री पी, तो नेक्स्ट ऑर्बिटल स्टार्ट हो जाएगा जिसका नाम है थ्री पी। इसमें अधिकतम छः आ सकते हैं, लेकिन हमने सोलह नंबर ही पूरा करना है, तो यहाँ पे कितने लिखेंगे? चार, दो और दो चार, चार और छः दस, दस और दो बारह, बारह और चार सोलह। इस तरह से एक नंबर और ले लेते हैं, एक एलिमेंट की और हम लिखते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैल्शियम की। कैल्शियम का एटॉमिक नंबर कितना है? ट्वेंटी। तो यहाँ से जल्दी से लिख देता हूँ मैं। तो यहाँ पर उतार लिया वन एस, इधर से टू एस, इधर से टू पी, फिर थ्री एस और फिर थ्री पी। अगर हम देखें ट्वेंटी पूरा हो रहा है क्या हमारा नंबर? दो, एस में दो आएंगे, पी में कितने आते हैं लिखा हुआ यहाँ पर छः, एस में दो, फिर पी में छः, दो और दो चार, चार और छः दस, दस और दो बारह, बारह और छः अठारह, यानी कि फोर एस भी स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर। बीस पूरे करने, दो कम पड़ रहे हैं, और थ्री पी के बाद फोर एस ही है, और यहाँ पर टू। तो इस तरह से अगर आपने ये वाला पैटर्न लिख लिया तो बड़े से बड़े नंबर की आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पर टू एक्सेप्शनल केस हैं, वो है क्रोमियम और कॉपर के। क्रोमियम, क्रोमियम और कॉपर ये दो एक्सेप्शनल केस हैं, इसके बारे में एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। जैसे इसका एटॉमिक नंबर चौबीस है क्रोमियम का, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसी लिखी जानी चाहिए? यहाँ पर टू लिखेंगे, यहाँ पर भी टू लिखेंगे, यहाँ पर सिक्स, यहाँ पर क्या लिखेंगे टू, यहाँ पर लिखेंगे सिक्स, क्योंकि पी का सिक्स लिखते हैं, एस का क्या लिखते हैं टू, और डी का क्या लिखते हैं टेन। लेकिन हमने देखना ट्वेंटी फोर से नंबर बढ़ तो नहीं रहा, दो और दो चार, चार और छः दस, दस और दो बारह, बारह और छः अठारह, अठारह और दो बीस, चार पढ़ रहे हैं तो चार हम यहाँ पर लिखेंगे, फोर लिखना चाहिए हमें यहाँ पर, तो यहाँ पर फोर लिख देते हैं एक बार। तो यहाँ पर चौबीस नंबर पूरा हो गया, लेकिन एक्सेप्शनल केस है तो अलग से अपवाद है, याद रखना पड़ेगा कि यहाँ पर चार नहीं, इधर का एक इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाता है, यहाँ पर एस में एक आएगा और यहाँ पर आएंगे पांच इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर इरेज करके लिख देता हूँ, यहाँ पर एक वन इलेक्ट्रॉन आएगा और यहाँ पर पाँच, एक इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल का इधर शिफ्ट हो गया, तो टोटल नंबर चौबीस ही बन रहे हैं। आगे बात करते हैं कॉपर की। तो कॉपर का जो एटॉमिक नंबर ट्वेंटी नाइन होता है, तो इसके दो इसमें आगे एस में, दो इसमें चार हो गए, छः यहाँ पर आगे दस हो गए, और यहाँ पर दो आगे बारह हो गए, और यहाँ पर छः आगे अठारह हो गए, और यहाँ पर दो बीस, और हमने कितने उनतीस पूरे करें नौ, तो यहाँ पर कितना आना चाहिए, नौ आना चाहिए। तो इसमें भी यही होता है कि एक इलेक्ट्रॉन इधर से इधर शिफ्ट हो जाता है। नॉर्मली हमने ऐसे लिखना था, लेकिन दोनों एक्सेप्शनल केस हैं, तो इसका एस ऑर्बिटल का एक इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाता है और यहाँ पर आएंगे टेन और यहाँ पर लिखेंगे वन इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर मैंने इरेज कर दिया, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा वन इलेक्ट्रॉन और डी इसका एक इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो चुका है, तो यहाँ पर नौ थे, यहाँ पर हो गए दस, और टोटल ट्वेंटी नाइन ही बन रहे हैं। तो ये थी ट्रिक बड़े से बड़े एलिमेंट की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने की trick S P D F orbital के साथ। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.